हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आज मेरी एंट्रेंस गार्डन की overview. तो मेरी वीडियो एंड तक ज़रूर देखिए। आज है फिफ्थ सितंबर और दशहरा के टाइम आ गया है और जो वेदर है plants के लिए बहुत ही बढ़िया है। तो ये देखिए मेरे मतलब घर के फ्रंट में ही मैं रखी हूँ ये स्टेयरकेस में। तो जितने भी सारे indoor plants है और ये ईच की एक वैरायटी है। मतलब अभी जो टाइम आ गया है थोड़ा थोड़ा सा विंटर आ रहा है पास में, तो आप जितने भी मतलब ये सकुलेंट वैरायटीज़ के प्लांट हैं आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए, और ये जितने भी सारे plants हैं ना, इनके ऊपर अभी मॉर्निंग का सनलाइट गिर रहा है। अभी एक दो घंटे की मतलब मॉर्निंग सनलाइट इनको मिलेगा, तो जो कि भी जितने भी plants हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा है। और ये फिटोनिया की वैरायटीज़ है, ये रेड कलर की फिटोनिया है, पर पता नहीं कौन खा गया, शायद स्नेल्स बहुत हो रहे हैं वही खा गया है। तो ये देख सकते हैं, ये यूफोर्बिया की वैरायटी है, कैलेडियम की वैरायटीज़ है, हवार्थिया है, ये भी वाइट कलर की फिटोनिया है। और जितने भी plants हैं यहाँ पे मैं रखी हूँ, इनको मतलब मॉर्निंग का सनलाइट एक दो घंटे की मिल जाए तो बहुत ही बढ़िया से ये ग्रो करते हैं। बहुत ज़्यादा वाटरिंग की भी ज़रूरत नहीं है और ज़्यादा देखभाल की भी ज़रूरत नहीं है। ये एलोकेसिया की वैरायटी है। बस वंस अ मंथ इनको मैं वर्मी कंपोस्ट थोड़ा थोड़ा सा दे देती हूँ। तो आप देख सकते हैं इन सभी plants की ग्रोथ ऑक्सालिस है यहाँ पे, और ये पिकॉक जिंजर है, अभी फ्लावरिंग कर रहा है, न्यू ग्रोथ भी बहुत ही बढ़िया से आ रहा है। ये लीफ है, इसकी जो वेरिएशन है बिल्कुल पिकॉक के टाइप की है। और ये देखिए मेरे मॉन्स्टेरा डेलिसियोसा भी न्यू लीफ यहाँ पे ग्रो किया है। तो इसका जो कलर है ना बिल्कुल नियॉन कलर की, और इसका आप ग्लो ग्लेज देख सकते हैं, वेलवेटी ही दिख रहा है ये, लाइट गिर के इसमें मतलब शाइनिंग कर रहा है अभी। तो इसका भी मैं आपके साथ वीडियो शेयर की थी कैसे मैं इसका रिपोर्टिंग की। और ये देख सकते हैं हमारे मेहमान, यही सारे जितने भी सारे plants होते हैं, न्यू न्यू लीव्स होते हैं ना, सॉफ्ट होते हैं, तो उनको ही ये बिल्कुल खा जाता है। तो इनको मारना तो नहीं है, अभी निकाल के मैं इसको फेंक दूंगी, क्योंकि आप अगर प्लांट की मतलब ये जो गमले हैं ना उनके पास में अगर सॉल्ट डाल देंगे तो ये इनके पास नहीं आएंगे। पर इतने सारे plants है उनके पास मतलब सॉल्ट डालना तो अभी इतना भी पॉसिबल नहीं है। मतलब नियर अबाउट फाइव हंड्रेड यहाँ पे मेरे गमले हैं, तो सॉल्ट तो मैं नहीं डाल सकती, और बारिश में भी वो धुल जाते हैं, तो बेहतर है कि इनको निकाल के कहीं दूर में फेंक दिया जाए। तो ये देखिए ब्रोकन हार्ट है ये मॉन्स्टेरा की, इसका भी मैं केयर और प्रोपागेशन आपके साथ शेयर की थी, आप जाके मेरे चैनल में देख सकते हैं। न्यू लीफ भी इसमें ग्रो कर रहा है और ये कास्ट आयरन की प्लांट है। और अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं देन सब्सक्राइब एग्लोनिमा की वेराइटीज़।
ये देखिए एग्लोनिमा की मेरी जो वैरायटीज़ हैं और जितने भी सारे अभी इनकी मतलब लिप की वेरिएशन देख सकते हैं, सारे के सारे अलग अलग है। ये सिंगोनियम है आ, इसमें भी रेड कलर की इसमें भेंस हैं, ये है और एक वैरायटी की एग्लोनिमा। और ये जितने भी एग्लोनिमा है ना, इंडोर प्लांट है। इंडोर मतलब ये नहीं कि बिल्कुल डार्क में आप इनको रखेंगे तो ये बहुत ही बढ़िया से ग्रो करेगा, बिल्कुल भी नहीं। अगर आप घर के अंदर इनको ग्रो कर रहे हैं तो ऐसी जगह पे रखिए जहाँ पे इनको वेंटिलेशन अच्छे से मिले और उनकी मतलब सनलाइट थोड़ा सा इनको मिले। और घर के अंदर भी रख रहे हैं तो बाहर भी इनको मतलब धूप में थोड़ी थोड़ी देर के लिए आप वीकली वंस और ट्वाइस इसको ला सकते हैं। ये भी ऑक्सीकार्डियम की एक वैरायटी, वही वैरायटी है वेरीगेटेड वाला। और ये चाइनीज़ प्लाम है, ये मेरी रबर प्लांट है। ये देख सकते हैं कितना टॉल हो गया है। मैं सोच रही थी कि इसको मतलब कटिंग से फिर से ग्रो करूँ, देखते हैं अभी छुट्टी तो स्कूल हो जाएगा उसके बाद ही मैं ये सब करूँगी। ये रैसिना की वैरायटी है। और ये ये दूसरे देखिए, ये भी आ, वही मेरे चाइनीज़ एवरग्रीन या तो एग्लोनिमा की वैरायटी है। लीफ बहुत ही वाइड है और इसका ग्रोथ भी बहुत ही बढ़िया से अभी हो रहा है। ये चाइनीज़ पाम है। आ, ये देखिए अभी इसका ग्रोथ मतलब मैं बोल रही हूँ ना, मैं मतलब वंस और ट्वाइस अ मंथ इनमें वर्मी कंपोस्ट डाल देती हूँ। कि इसमें अभी फ्लावरिंग भी कर रहा है। और इसको हम लोग जो प्लांट लगाते हैं ना एग्लोनिमा के, फ्लावर की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये जो इसकी लीव्स है, लीव्स की वेरिएशन है, मतलब फ्लावर नहीं, बिल्कुल फ्लावर की भी ज़रूरत नहीं है। मतलब वही लीव से ही मतलब आपका garden बिल्कुल कलरफुल ही बन जाएगा। ये दूसरे एक वैरायटी के हैं, सारे के सारे आप देख सकते हैं अलग अलग वैरायटी में। बस मुझे वाइट कलर की बिल्कुल मिल्की वाइट वही एग्लोनिमा अभी मतलब उसका कलेक्शन करनी है। और ये देख सकते हैं फिलोडेंड्रॉन की एक वैरायटी, और इसके लीफ देखिए कैसे मतलब जैसे कोई क्राफ्ट कटिंग किया है बिल्कुल। ये बहुत ही बढ़िया लग रहा है। इसको मैं ऑनलाइन इसका ऑर्डर की थी, अभी देखिए ग्रोथ भी बहुत ही बढ़िया से ये हो रहा है। ये सिंगोनियम की दूसरी एक वैरायटी है, लीफ वाइड है। ये भी फिलोडेंड्रॉन की वैरायटी है, ब्यूटीफुल लगता है। ये नियॉन कलर की है। अभी देखिए मॉर्निंग का सनलाइट इनके ऊपर गिर रहा है तो कितना शाइनिंग कर रहा है। कल इवनिंग में ही इनके मतलब मैं वाटरिंग कर ली थी, तो मॉर्निंग में अभी वाटरिंग करने की भी ज़रूरत नहीं है। तो बारिश भी थोड़ा छूट गया है, तो थोड़ा थोड़ा सा हम लोग वाटरिंग कर लेने से ना इसके ऊपर जो डस्ट भी रहता है वो बिल्कुल क्लीन हो जाता है और लीफ भी अच्छे दिखते हैं। और यहाँ पे मैं जितने सारे यहाँ पे रखी हूँ ना, ये मतलब फ्रंट में ड्रेसना की वैरायटी है, तो सारे के सारे indoor plants ही है। मतलब इनको बहुत ज़्यादा धूप की, तेज़ धूप की ज़रूरत नहीं है। इसमें मॉर्निंग की सनलाइट इनके ऊपर गिरती है तो बहुत ही बढ़िया से ये ग्रो करते हैं। ये भी ड्रेसिना है, सॉन्ग ऑफ इंडिया है, इसको इजीली आप ग्रो कर सकते हैं। जितने भी सारे plants आप इजीली इनको ग्रो कर सकते हैं, बस आपको वाटरिंग की ध्यान देनी है।
ये कैलाडियम की वैरायटीज़ है। अभी जो दिखाई थी मैं पिन स्ट्रिप कैलेथिया है और कैलाडियम की जितने भी plants हैं ना, इनको मतलब सॉइल इनका थोड़ा सा मॉइस्ट रखने से ये प्लांट बहुत ही बढ़िया से ग्रो कर सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा मतलब सॉगी नहीं पर मॉइस्ट सॉइल इनको पसंद है। सिंगोनियम की वैरायटी है, ये है आरारूट प्लांट और ये कैलाथिया की भी वैरायटी है और न्यू न्यू ग्रोथ इसमें अभी हो रहा है बहुत ही बढ़िया से। ये भी ये सारे कैलाथिया की अभी वैरायटीज़ है यहाँ पे। इसको प्रेयर प्लांट या तो पीकॉक प्लांट कहते हैं क्योंकि ये इवनिंग होने से ये फोल्ड हो जाता है ये लीव्स और मॉर्निंग होने से मॉर्निंग का सनलाइट जब गिरता है तो फिर से ये खुल जाता है। ये जेबरीना का प्लांट है, अभी थोड़ा इसमें वाटरिंग कर ली हूँ, उसके बाद अभी इसके लीफ भी बंद हो गए थे, खुलेंगे अभी। ये आ, देखिए ये ये भी ड्रेसिना एक वाइट कलर का था, वो बिल्कुल प्लांट के अंदर रह गया था तो ग्रोथ भी थोड़ा इसका कम हो गया, तो इसको मैं फिर निकाल के ले आई यहाँ पे बाहर ताकि इसको डायरेक्ट सनलाइट थोड़ा मिले। नियॉन पोथोस है, ये भी ड्रेसिना के वेराइटीज़ है। यहाँ पे ये गमले में मैं टू वेराइटीज़ के लगाई हूँ, आप देखिए ये डॉटेड वाला है, दूसरे यहाँ पे कैसे वैरायटी है, ये कैलेडियम की वेराइटीज़ है। कैलेडियम के बहुत सारी वेराइटीज़ में रखी हूँ, छोटे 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 से छोटे गमले में भी आप इसको लगा सकते हैं। तो एक जोरा के प्लांट है, ये थोड़ा नीचे लगाया हुआ है तो ग्रोथ भी इसका बढ़ा हुआ है। ये लाइट पिंक कलर की एक जोरा है, तो ये ड्वार्फ वेराइटी का है, इतना बहुत ज़्यादा मतलब इनको इनका हाइट नहीं बढ़ता है। कैलंचो है, देसी कैलंचो, वेट कर रही हूँ कब इसमें फ्लावरिंग होगा। अभी मतलब विंटर आ रहा है तो अभी इनका सीज़न स्टार्ट हो रहा है। तो ये वाइट कलर का एक जोड़ा है। तो इनको ये जितने भी फ्लावरिंग plants हैं इनको फुल सनलाइट की ज़रूरत है, एटलीस्ट थ्री फोर आवर्स की। और ये लैंटाना है, ये देख सकते हैं अभी कितना बढ़िया से फ्लावरिंग कर रहा है। इसको कटिंग से भी आप ग्रो कर सकते हैं। और जब इनके ऊपर सनरे गिरेगा तो इसका कलर भी चेंज होता है फ्रिक्वेंटली, जैसे येलो ऑरेंज वैसे ही ग्रीन वैसे ही चेंज हो जाता है। तो ये देखिए फास्ट लव का ये प्लांट है और ये जाट्रोफा के प्लांट है, फ्लावर्स इसमें बिल्कुल भर गया है। और यहाँ पे ब्लीडिंग हार्ट है, इसमें ये बहुत ही मतलब कब से ये खिल के था तो इसमें जो रेड कलर की फ्लावर है वो गिर गिर चुका है तो पता नहीं चल रहा है, फिर भी और भी बर्ड्स निकल रहे हैं उसमें से। तो ये आ, ये रेड कलर की ये मेरी फर्स्ट लव है। तो ये देख सकते हैं ये अभी एडेनियम में अभी हो रहा है, बर्ड्स आ रहा है। ये प्लांट को तो अभी मुझे प्रूनिंग करना है, हार्ड प्रूनिंग, बहुत ही जल्दी इसका ग्रोथ हो रहा है। मधुमालती में तो अभी फ्लावरिंग करके अभी थोड़ा सा मतलब रेस्ट ले रहा है शायद। ये बुद्धा बिल्ली प्लांट, इसको भी मैं शेयर की थी, इसकी कोडेक्स होता है बहुत ही ब्यूटीफुल। ये मुसंडा के प्लांट है पिंक कलर की, इसका भी रिपोर्टिंग अभी मुझे करना है। ये अस्ट्रोबैंथी ट्रियोस्टार, ये भी कैलाथिया की वैरायटीज के है, बढ़िया से ग्रोथ कर रहा है अभी इसमें। अभी जितने भी आ, ये जो सीज़न है और सितंबर, अक्टूबर, नवंबर बहुत ही बढ़िया से सारे plants के लिए आइडियल है ये टेम्परेचर। अभी रात को मतलब मॉर्निंग में थोड़ा सा ठंडक और डे टाइम में थोड़ा सा गर्माहट, सारी plants के लिए बहुत ही ये बढ़िया है। तो ये भी देखिए जितने भी सारे plants है अभी फ्लावरिंग अभी थोड़ा कम हो गया है, पर जितने फोलिएज वाले प्लांट है, कैलेडियम है, ये देखिए बढ़िया से मतलब सरप्राइजिंगली निकल रहे हैं एक एक होके। ये फ्लेम क्या है याद नहीं आ रहा है ठीक से। आ, इसके जो लिप्स होते हैं मतलब जो न्यू ग्रोथ होता है ना, ये मतलब रेड कलर के आते हैं फ्लेम की तरह। और ये इरांथेमम की प्लांट है, ये लिप की वेरिएशन ही बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है। आप प्रूनिंग कर लेंगे ये उतना ही बुशी बन के आपके गार्डन का मतलब शोभा ही बढ़ा देगा। ये भी एरांथेमम की दूसरी वैरायटी, ये तीसरी वैरायटी है और इसमें फ्लावरिंग भी करता है। और ये देखिए इसका तो मतलब लिप की शाइन आप देख सकते हैं, ये देख सकते हैं ये अभी फॉरेन है, इसमें इसको भी रेगुलरली वाटरिंग की भी ज़रूरत है। ये जितने भी सारे plants है, अम्ब्रेला प्लांट है, ये जितने भी सारे plants है, indoor plants है, इनका सॉइल वेल ड्रेन्ड होना बहुत ही ज़रूरी है। इनको मॉइस्ट सॉइल पसंद है पर सॉगी सॉइल नहीं है। अगर इनमें ज़्यादा पानी रहेगा ठहर के तो आ, मतलब रूट रॉट होने के बहुत सारे चांसेस है। तो अभी मैं आपके साथ शेयर की मेरी एंट्रेंस गार्डन की। तो आपको कैसे लगा मेरी वीडियो, आप ज़रूर मेरी वीडियो को मतलब लाइक कीजिए, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बहुत सारी वीडियो मतलब ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये वाला प्लांट मैं भूल गई थी आपके साथ शेयर करने को, एपिसिया या तो फ्लेम वायलेट की प्लांट है ये, और इसको हैंगिंग बास्केट में लगाने से बहुत ही ब्यूटीफुली ये ग्रो करता है। यहाँ पे मैं रखी हूँ क्योंकि यहाँ पे मॉर्निंग सनलाइट गिरती है तो ये फ्लावर इसमें आ रहा है, तो फ्लावरिंग के लिए सनलाइट तो बहुत ही ज़रूरी है। रेड कलर की अभी फ्लावरिंग हो रहा है और इसके जो लीफ है ना, टेक्सचर बिल्कुल वेलवेट की तरह है। और ये देख सकते हैं यहाँ पे मेरे स्नेक प्लांट की भी दो वैरायटीज़ है यहाँ पे। आ, ये हो गया मेरे जितने भी यहाँ पे प्लांट है। और ये देखिए, और आप एंड तक देखने के लिए मेरी वीडियो को मेनी मेनी thanks. तो आप अगर मेरे चैनल को once again I am telling subscribe नहीं किए हैं, you can subscribe, share, like और कुछ भी सजेशन हो, एनी क्वेरी हो एनी प्लांट के बारे में तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में you can ask me. Plants की केयर के बारे में बहुत सारे plants है, ये मेरी मेरी एक्सपेरिमेंट्स और जितने भी एक्सपीरियंसेस है आपके साथ शेयर करने की बहुत कोशिश कर रही हूँ और कोशिश करती रहूँगी। तो आपकी प्यार ऐसे ही मेरे साथ बने रहे, मेरे चैनल के साथ बने रहे। तो ये है मेरा रह गया, ये मेरे गार्डन का overview. तो अभी देखिए आपको यहाँ पे फ्लावर की ज़रूरत नहीं है, बस फोलिएज से ही मेरा garden देखिए कितना बढ़िया से हरा भरा और कलरफुल लग रहा है। So stay tuned to my channel, stay happy and love.